कि मेरे पास राजीव गांधी के वो राजा अगर मैंने खोल दिए तो क्या होगा?
अब आपकी आवाज नहीं जा रही, आपकी आवाज नहीं जा रही, आवाज नहीं जा रही। Shakti Yadav, ये मुस्लिम लीग सेक्युलर है क्या, जैसा राहुल गांधी कह रहे हैं? और ये सेक्युलर नॉन सेक्युलर क्या होता है भाई? कौन सी पार्टी सेक्युलर, कौन सी नॉन सेक्युलर? Shakti Yadav.
मानक गुप्ता जी, नाम से कोई सेकुलर ना है सेकुलर है, इसकी व्याख्या नहीं की जा सकती है। आप संविधान के प्रति हैं कि नहीं कमिटेड, संवैधानिक आचरण आपका है तब सेकुलर है। संवैधानिक आचरण अगर आपके नहीं है, संविधान बदलने की बात करते हैं तो आप सेकुलर नहीं हैं। आप इतिहास बदलने की बात करते हैं, संवैधानिक इतिहास की परंपरा को तोड़ते हैं तो आप सेकुलर नहीं हैं। लेकिन अगर हमारी आस्था संविधान में है और संवैधानिक मान्यताओं को हम अंगीकार करके अपने कार्यक्रमों को मूर्त रूप देते हैं तो हम हैं सेकुलर। और जो ही पर नाम से कोई सेकुलर है नहीं सेकुलर, इसकी पहचान नाम से कैसे हो सकती है? तो फिर वही बात हो गई ना कि शेर सिंह नाम है तो हिंसक हो गए, ऐसा तो नहीं हो सकता है।
तो शिवसेना भी सेक्युलर है।
नाम से कोई सेकुलर है नहीं है, इसकी पहचान नहीं कर सकते। देखिए, अब या कोई अगर पहले या पूर्व काल में कोई कुछ करता रहा हो, उससे अपनी छोड़ कर करके सही संविधान का रास्ता अपनाता हो तो क्या कहेंगे उसको आप? आप गैर सेकुलर कहेंगे क्या? आपने कोई ऐसी वृत्ति छोड़ दी जो गैर संवैधानिक थी, गैर आईपीसी धारा के था तो आपने छोड़ दिया तो आपको सही नहीं माना जाएगा क्या?
अच्छा, आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ सेक्युलर है या नॉन सेक्युलर?
हम तो संविधान की मूल आत्मा से अगर कोई छेड़छाड़ करता है तो सेकुलर नहीं हो सकता है। जो अगर हम कहते हैं कि कोई मुसलमान राष्ट्र बनाने की, इस्लाम राष्ट्र बनाने की बात करता है तो जेल के अंदर में जाएंगे, वह भी संविधान के खिलाफ है। अगर कोई हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करता है वह भी संविधान के खिलाफ है। तो दोनों हम एक चश्मे से देखते हैं, क्योंकि संविधान की मूल आत्मा है जो धर्मनिरपेक्ष है, सभी का आदर सभी का सम्मान है। हम तो इस विचारधारा को मानते हैं और इस विचारधारा को आगे बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि यही हमारे पुरखों ने यही दी है हमें, और उसी को मैं मानता हूं, यही मेरा ग्रंथ है और इसी के आलोक में देश आगे बढ़ना चाहिए, चलना चाहिए। लेकिन इसके विखंडन की अगर कोई बात करता है सेकुलर नहीं है।
इसका मतलब आप ये कहेंगे जेडीयू ने गलती की थी, जेडीयू ने गलती की थी बीजेपी के साथ जाकर, क्योंकि बीजेपी आपके हिसाब से कम्युनल है।
मेरी सीधी सी अच्छा, एक बात मैं आपको स्पष्ट कर दूं। श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी इस देश के राष्ट्र प्रधानमंत्री थे और उन्होंने कभी भी विवादित मुद्दों को नहीं छुआ, ये सबको पता है। क्या उनके अंदर आपको याद होगा कि श्रद्धेय अटल आडवाणी जी फातिहा पढ़ने के लिए चले गए थे तो कॉमनल हो गए क्या? चले गए थे मजार पर फातिहा पढ़ने तो कॉमनल हो गए क्या? हम तो नहीं मानते इन चीजों को। हम तो इतना ही जानते हैं कि जो गैर संवैधानिक आचरण है, गैर संवैधानिक कोई बात करता है और सिर्फ किसी धर्म की बात करता है और उसमें उन्माद की बात करता है, समाज को तोड़ना चाहता है, नफरत फैलाता है, वो है कॉमनल, वो सेकुलर हो ही नहीं सकता। इसलिए मेरी साफ मामला है, इस मामले में साफ मेरी राय है कि मैं साफ जानता हूं कि सेकुलर वही है जो देश के संविधान की मूल सार।
ओके, ऑल राइट। शरद प्रधान और अनंत विजय, उसके बाद आऊंगा शोएब जमई के पास। शरद जी, ये